चलो देखते हैं ArithmeticProgression का MCQs। ठीक है, इसमें टोटल 26 MCQ हैं, लेकिन हम उतना करने का प्रयास करेंगे, ठीक है, जितना से हम लोगों को कंप्लीट हो जाए और कुछ टेक्निक से हम लोग प्रयास करते हैं। ठीक है, तो टेक्निक पर भी ध्यान देना है, बहुत सारा इसमें टेक्निक आएगा। जैसे हम कुछ टेक्निक पर लिख लेते हैं, जैसे मान लिया जाए कि आपको Sn कहीं दे दे कि an² plus bn, तो डायरेक्ट कहिएगा कि a जो होगा वो आपका इन दोनों का सम होगा, that is a plus b, और d जो होगा सो इसका ट्वाइस होगा 2a। इसी प्रकार से अगर कहीं पर 2n Tn दे दे कि an और प्लस b, तो आपका a जो होगा सो आपको इन दोनों का सम, यानी दोनों में सेम, कोई डिफरेंस नहीं, और जो आपका d होगा वो आपका डायरेक्ट ये होगा। अगर इस प्रकार से कहीं कह दे कि T14 मान लो दे दिया और T9 दे दिया, अगर यहाँ पर 14 था 14 और यहाँ था 9 को घटा देते हो तो ये आपका होगा कॉमन डिफरेंस का, यानी जो टर्म माइनस कर रहे हो उसी का जो टर्म था उसको माइनस कर दोगे तो ये वैल्यू आ जाता है डिफरेंस का। ये अगर सीख लेते हो तो उसके बाद अब जो क्वेश्चन है उसको पर चलते हैं। ठीक है, इतना लिख लिया होगा या तो स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब चलते हैं क्वेश्चन पे, क्वेश्चन क्या कहता है। ठीक है, अब क्वेश्चन के अनुसार तुम लोग ये टाइम ले लो भाई कि कितना देर में बना लेते हो। अगर मान लो कि MCQ इस बार आ रहे हैं 40 यानी 40 जब MCQ आ रहे हैं तो MCQ 40 को अगर हम लोग आधे घंटे के अंदर पूरा कंप्लीट कर लिया तो मानो कि हमारा प्रिपरेशन बहुत अच्छा है, काफी बेहतर है। तो इसी को बेहतर करने के लिए और बेहतर करने के लिए मैं अपनी तरफ से आप लोग के लिए ये चीज लाया कि ट्विकली कैसे हम लोग आगे सॉल्व कर सकते हैं। जैसे क्वेश्चन है, if the third term of AP is 12, बताओ कितना बोला, T third आपका 12 है और T and seventh यानी T seventh term आपका 24 है, कितना है 24। तो आपसे पूछा गया कि 10th term क्या होगा, T10 क्या होगा, इसको मान लिए y। अब कुछ ज्यादा नहीं कुछ कर रहे हैं, आपको यहाँ पर एक लाइन ऐसे बनानी है और इस लाइन में क्या करना कि यहाँ पर 3 है तो 3 दो, 12 है तो 12 दो, यहाँ 7 है तो 7 और ये 24, और यहाँ पर 10 है तो 10 और यहाँ पर y। अब क्या करना, जो ऊपर में लिखा वो एक बार और नीचे में लिख दो और बराबर में लिख दो 0। अब ऐसे किए क्या, अब देखो ये सीख लोगे ना तो आपका आसान बहुत हो जाएगा सीखने के बाद, इसलिए कि टेक्निक बहुत ज्यादा काम करने वाला। इसको गुना करो 72, इसको गुना करो 7y, इसको गुना करो 120, इधर का करो माइनस में 84, इधर से करेंगे 240 माइनस में, और इधर से करोगे माइनस में 3y, और बराबर कितना 0। 7 में से 3 घटा दिए 4y। अब ध्यान देना 72 और 84 इसमें अगर देखते हैं तो 12 का अंतर है, यानी बच जाएगा माइनस में 12, ठीक है। अब 240 और 120 में देखोगे तो 120 बचेगा माइनस में और 12 माइनस 132, तो बराबर में जाएगा 132, काट देंगे तो 3 और 3 33, तो y का वैल्यू कितना आ जाएगा 33। यानी हमें क्या इसमें a और d solve करना पड़ा तो आंसर आएगा नहीं, बिना a और d solve किए हम डायरेक्ट आंसर ला सकते हैं। बस करना क्या है, ये वाला इधर और ये वहां, फिर इसी प्रकार से हम आगे बढ़ते चलेंगे, फिर मेरा काम होते जाएगा, ठीक है। और इधर काटना प्लस में करना और इधर काटना और माइनस में करना, बराबर में 0, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 2 में चलो। कहता है कि A B C D E and A are in AP, तो पूछा गया E minus C बताइए किसके बराबर होगा। E minus C, E कहाँ है यहाँ और C कहाँ है यहाँ। अगर सिंपल सोचो, अगर ये AP में होगा तो ये आपका होगा A plus 2D और ये जो आपका होगा A plus 5D, ठीक है, सॉरी 5D नहीं, 1 2 3 4 5 यानी 4D, ठीक है। ये होगा A plus 2D और ये होगा A plus 4D। अगर माइनस कहा तो माइनस कर दो, ये कट जाएगा और ये हो जाएगा माइनस 4 में से 2 जाएगा तो बचेगा 2D, ठीक है। जैसे 2D मिला तो 2 तो हो गया, अब D कहां से मिलेगा, तो D तुम्हारा B minus A हो सकता है, C minus D भी हो सकता है, ठीक है, या आपको D minus C हो सकता है, तो आपका आंसर कौन हो जाएगा C, यानी 2 इंटू D minus C, ठीक है। या अगर डायरेक्टली कहते ना कि E minus C किसके बराबर, तो डायरेक्टली C minus A के बराबर होता, बट यहाँ पर 2 रख दिया इसलिए आपका ये वाला आंसर नहीं होगा, ठीक है। आगे चलते हैं। Then if the number A plus B plus C plus D plus E form AP, अगर AP है तो पूछा गया इस सब का वैल्यू बताओ। देखो बाबू, AP में होता है कि पहला अगर लास्ट को जोड़ो सेम होगा, बराबर इस सेकेंड सेकेंड लास्ट को जोड़ो, सेम होगा। अब बीच वाला जब बच जाए ना तो 2c के बराबर होगा, सब बराबर होता है। तो सोचो अगर यहां पर हम देखें, ठीक है, अगर यहां पर देखें तो ई ए प्लस ई जोड़ दो एक साथ, और प्लस में 6c है ना, तो 2 इंटू 3c लिखने में कोई हर्ज नहीं होगी। और ई दोनों में 4 कॉमन ले लो और बचेगा b plus b। सोच लो बाबू कि अगर सब के बराबर कोई कांस्टेंट आ जाए, कोई कांस्टेंट के सपोज है, तो देखो a plus ई के जगह पर कांस्टेंट 2, एक मिनट इसको उलट दो, 3 इंटू 2c करो, क्यों? क्योंकि 2c के जगह पर क्या रखेंगे k, तो यहां पर हो जाएगा 3k और माइनस 4k, तो बताओ 3 और 1 4k और माइनस 4k, कटने के बाद कितना आंसर d, यानी कि 0। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। जब हम कहते इसमें कहा रहा कि if the roots of the equations are equal, यानी डिस्क्रिमिनेंट कितना होगा 0। डिस्क्रिमिनेंट का मतलब c minus ए का whole square minus 4ac b minus c और a minus सी बराबर 0। ठीक है, इतना कहा गया। कहता है कि अगर ऐसे इक्वल है तो बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा। क्या करते हैं, सबको भेज देते हैं। देखो c minus ए का होल स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा 4b minus c into a minus b। अगर ये तुम्हारा AP में होगा तो आपका ये वाला पॉसिबल है, ठीक है, और ये पॉसिबल है तो b के जगह पर क्या रख दो a plus सी। अब सोचो अगर रखना चाहते हैं b के जगह पर a plus c by 2, तो इसमें पुट कर दोगे तो आंसर आ जाएगा। कैसे, देखो इस c minus ए का होल स्क्वायर छोड़ देते हैं, माइनस 4 b के जगह पर रखना है a plus c by 2 और माइनस में c into a minus b कितना है a plus c by 2 बराबर 0। अगर ये 0 आ गया तब कहेंगे कि ये मेरा सही है। और ऐसे भी जान रहे हैं कि ये हमारा पढ़ना नहीं है, क्योंकि ये क्या है जीपी का, ये पढ़ना नहीं है और ये बराबर ये भी आएगा नहीं, तो हाँ ऑप्शन इसी में लग रहा है। तो देखो कैसे c minus ए का होल स्क्वायर माइनस 4, यहाँ देखो एलसीएम लेंगे ना तो a plus सी और यहाँ 2c घट जाएगा और आ जाएगा a minus c by 2 into, ये भी जब करोगे तो 2a, तो ये भी आएगा a minus c by 2। बताओ 2 2 जा 4, ये 4 कट जाएगा और a minus c का होल स्क्वायर और दोनों कटने के बाद कितना आ जाएगा 0, यानी कि सही था। और मेरा ऑप्शन यहाँ पर कौन हो जाएगा a, direct यहाँ पर ऑप्शन ए मार सकते हो, ठीक है, क्योंकि ये तुम्हारा अर्थमेटिक मीन हो गया। अगर ABC AP में रहता है तो b जो होता है सो first plus last by 2 होता है। इसी प्रकार से अगर आगे देखो question, sum of the n terms of the series, इस सीरीज का n term बताना, इसको तो हम √2 लिख देंगे इसे 2√2 लिखेंगे, इसे 3√2 लिखेंगे। सम यानी समझ सकते हो कि a अगर √2 है और डिफरेंस दो में से एगो घटाएंगे एगो बचेगा, तो पूछा कितना का, n term का, n by 2 into 2a plus n minus 1 into d। ठीक है, यहां से n by 2 रहने दो, 2a, a कितना √2, n minus 1 रहने दो और ये होगा √2। अब जब कैलकुलेशन करेंगे तो n by 2 2 √2 plus plus √2n और माइनस √2। देखो n by 2 इस दो में से घटा दो, एक बचेगा और √2n हो जाएगा। ठीक है, जैसे इसको कैलकुलेशन अंदर करते हैं √2 बाई 2n plus कुछ इंटू में है क्या, तो ऐसा करते इसको डायरेक्टली हो जाएगा, जरूरत भी नहीं है। क्या करो √2 कॉमन ले लो तो 1 प्लस n आ जाएगा और नीचे में 2। कहीं ऐसा है, कहीं ऐसा नहीं है, तो ये वाला कटेगा √2 से, तो क्या मिलेगा n into n plus 1 और बटा में कितना √2। ये वाला आपका ऑप्शन सी है। ठीक है, तो इस प्रकार से कह सकते हो कि a और d निकल जाएगा, सब निकाल लेंगे। आगे चलो, अगले में देखोगे इसको तो 3 5 7 n term तक ऐड करना है और इसको भी ऐड करना है, और n नहीं पता लेकिन 10 तक है, n तक है, तो पूछा गया n का वैल्यू समझो। इसको करेंगे तो n by 2 2 into a n minus 1 और d कितना हो गया 2 बटा 10 टर्म था 10 by 2 2 into 5 10 minus 1 into 9 sorry 3 3 है ना 3, अब बराबर में कितना 7। ये 2 से तो 2 तो काट दोगे, कितना बचेगा n और नीचे में 10, 6 माइनस 2n minus 2 नीचे 10 और माइनस 27 बराबर में 7। अब थोड़ा सा और हो जाओ, ऊपर में n by 10, 6 में से 2 गया तो 4 माइनस 2n और बटा में माइनस में 17 और बराबर में 7। ठीक है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो 4n minus 2n square बराबर 17 गुने 7 करते हैं, 17 से 219 से 119 और एक 0 माइनस में। क्या करो सबको इधर ले आओ, 2n square minus 4n minus 1190 बराबर 0। इसको जैसे आप फैक्टराइज करोगे तो जो आपका n का वैल्यू आएगा वही तुम्हारा क्या होगा आंसर। एक आएगा प्लस में, एक माइनस में, तो कभी भी जो नंबर ऑफ टर्म्स होते हैं वो नेगेटिव नहीं होता, तो इसलिए मेरा जो पॉजिटिव वाला n आएगा वही इसका वैल्यू हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन चलते हैं नेक्स्ट में।
यानी कि क्वेश्चन 7 कहता है the sum of n terms of a series is इतना है, it's second term. तो a जब निकालने के लिए बताए दोनों को ऐड कर दो 7 और d निकालना दुगना कर दो 10, तो सेकेंड टर्म होता है a plus d, तो 7 और 10 कितना 17। ठीक है, आगे बढ़ो। अगर इसमें चलते हैं, कहता है कि ये सब आपका 3 कंसेक्यूटिव टर्म है, तो बताइए a का, तो क्या सिखाए हैं कि आपको क्या करना, 2 से गुना कर दो, यानी या तो दोनों को जोड़ दो। तो जैसे ही दोनों को जोड़ते हैं 3/4 प्लस 4 और बटा 2 करेंगे ना, तो ये आपका आएगा a का वैल्यू। देखो ये एलसीएम ले लेंगे, 4 चौका 16 16, 4 चौका 16 3 19, 19 बटा 8, कैलकुलेशन करो 2 बचा कितना 3 और 0 30, तो 8 3 जा 3, 2.3 आंसर कितना सी। इस समय कोई भारी चीज नहीं है। आगे बढ़ो, कहता है the value of k for the consecutive term. बात वही चीज है कि इसमें एन देखो, इसको में से घटा दो, उसको बराबर होगा घटाने के बाद 5 के -1 3 के -3। देखो 3 में से 2 गया तो 1 के बचा, 2 में से 3 गया तो प्लस में 2 बचा, 5 में से 3 2 के, और यहाँ पर प्लस में कितना ये घटाना तो माइनस, माइनस में 4। क्या करो इसको भेज दो इधर ले आओ, तो 6 बराबर के, के का आंसर कितना 6। ये सब आपको करना है कि हमको नहीं करना है। आगे देखो 9 terms, the 9 term from the end, end कह रहा है, ठीक है, तो पूछ रहा है कि क्या होगा अगर आपको से लास्ट वाला पूछा जाए, लास्ट वाला फ्रॉम लास्ट, तो आप निकालिए शुरू से n minus p into d, ठीक है, या तो इतना निकालने पहले a निकालना पड़ेगा, तो a निकालने से अच्छा है कि इसको पलट दो ना, तो 185 हमारा a का वैल्यू और d जो होगा इसको उलट देना, 4 है ना तो -4, तो T9 निकाल दो ना, तो T9 निकालेगा a plus n minus 1 9 minus 8 into -4, तो 185 और प्लस कितना 32। The 9 terms from the ends of the AP is from the end towards the first term. तो 185 था, 9 में से 5 गया तो बचा 4, यानी प्लस में, तो कॉमन डिफरेंस है पीछे से आते हैं माइनस में, तो कितना होगा 8 माइनस में 32। इसमें कोई ऑप्शन ही सही नहीं आ रहा है, ठीक है। तो देखो इसमें हमारी गलती नहीं है, ध्यान देना क्यों, अगर तुम ही सोचो कि यार हमको एक मिनट, A plus plus होता है ना, तो ये क्या होगा, घटेगा, और घटेगा तो 5 में से 2 जाएगा तो कितना बचेगा 3, और ये हो जाएगा आपका आप 3, और फिर कितना जाएगा देखो 5 - 2 3, 8 - 3 5 और 1, 153 है, हाँ है, ठीक है। यानी कि इसमें क्या होता है फॉर्मूला, तो a plus n minus 1 into d। अगर ऐसे नहीं बनाते, ऐसे बनाना चाहते हैं तो ध्यान दो, a निकालो, लास्ट माइनस फर्स्ट बटा डिफरेंस, डिफरेंस कितना है 4 का, प्लस 1, 180 बटा 4 प्लस 1, काट देंगे तो 4 चौका 16 और 5 45, कितना आ गया 46। अब जैसे 46 आया ना, इस फॉर्मूला पर पुट करो तो a कितना था 5 प्लस 46 माइनस 9 और d कितना 4, तो 5 और प्लस 46 में से 9 जाएगा तो कितना बचेगा, जब 6 3 37 और गुने 4, बताओ 5 प्लस 7 चौका 28, 148, 148 और 5 153। तो ये आंसर भी ऐसे भी ला सकते हैं कि पूछेगा लास्ट से लेकिन बनाओ पहले से, तब भी आंसर आ जाएगा। अगला एक क्वेश्चन है कि if the last term of AP is 119 and the a term from the end is 91 then the common difference. एक बात समझो, कहा कि लास्ट टर्म TN कहा कि 119 और लास्ट से कहा क्या टर्म आठवां टर्म 91। ऐसा करे इसको a मान लो, इसको आठवां टर्म मान लो, तो जो डिफरेंस आएगा वो तुम्हारा d negative में आएगा, ठीक है। अब बात समझो, सिखाए थे अगर हम इसमें से इसको घटाए, यानी कि 91 में से घटा देंगे 119, तो ये आठवां टर्म था, घटा देंगे पहला टर्म और ये आएगा माइनस डी का वैल्यू। घटाओ 91 में से तो 9 में से गया तो 8 बचेगा माइनस में 28 और बटा कितना 7 बराबर माइनस डी, कटेगा 4, तो इधर आ गया माइनस 4 और माइनस डी, तो यानी डी का वैल्यू आ जाएगा कितना, तो डी का वैल्यू 4, ऑप्शन नंबर। यानी जब उल्टा के चलते हैं ना तो होगा नेगेटिव में, उस तरह से आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब देखो आगे कह रहा है कि एपी में ए दिया डी दिया, अब बताओ डी जब 0 है तो कितना भी ले लेंगे ना तो वही वैल्यू रहेगा। ए अगर टी पांचवा बोलेंगे तभी ए के बराबर, टी अगर 101 बोलेंगे तभी ए के बराबर, और ए कितना है 3.5, इसलिए आंसर, क्योंकि n - 1 into D और डी ही वैल्यू कितना है 0, तो कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। कहता है कि T nth term of AP अगर इतना दिया है तो बताओ, जैसे बोला तो ए हमारा हो जाएगा 1 और डी हो जाएगा 2, तो पूछा है sum of its first 3 term, यानी a plus A plus D और a plus 2d, यहां से आ जाएगा 3a और प्लस 3d, तो 3 कॉमन a plus d, ठीक है, तो 3 और a कितना, 2 और 1 3, तो 3 3 9। हाँ देखो a हो जाएगा 2 और 1 3 होगा ना, तो कितना होगा ये 5, 5 3 15, आंसर कितना बी। कहता है कि A B C D E F are in AP, तो बताइए कॉमन डिफरेंस अगर 3 है तो बताइए E minus C, E कितना है पांचवा और ये कितना है तीसरा, तो पांचवा होगा तो A plus 4d, घटा दो तीसरा को A minus 2d को, कट जाएगा 4d minus 2d, 2d और d तुम्हारा दिया कितना 3, तो कितना आंसर 6। आगे चलो, the 10th term of the sequence पूछा गया, तो ये तुम्हारा √3 है, तो अगला 2 √3 है, अगला 3 √3 है, तो बताओ T10 पूछा है, तो a plus 9d, a √3 और प्लस 9 और d भी √3, तो 9 गो और 1 गो क्या गो 10 √3, तो आंसर कितना बी। आगे चलो क्वेश्चन नंबर 16, एक मिनट देखो, कहता है second term of an AP दिया गया, फिफ्थ टर्म दिया गया, तो देखो T2 दे दिया और T5 दे दिया, तो तुम्हें क्या पहुंच रहा है फर्स्ट टर्म। फर्स्ट टर्म पूछ रहा है, एक बात बताओ, A plus D A plus 4d बराबर x minus y x plus y। अगर कहो a चाहिए तो दो ऑप्शन थे तुम्हारे पास कि डायरेक्ट d निकाल दो, और d निकालते तो कितना होता, ये वाला x plus y में से घट जाता तो माइनस माइनस प्लस, अब 5 में से 2 जाता तो बचता 3, तो ये कट जाता 2y/3 आ जाता d, और ये जो वैल्यू होता सो a plus D जो होता सो x minus Y होता, तो a plus 2y/3 बराबर x minus Y, तो a बराबर x minus y minus 2y/3। जब इसको करोगे तो 3 और 2 5 यानी x minus 5pi/3, answer तुम्हारा आ जाएगा d। ठीक है, इस प्रकार से आंसर कंप्लीट। क्वेश्चन चलो ए कहता है कि पहला मंथ में रखता है कितना, पहला में रख रहा है 7, एक मिनट, पहला में रखता है 60, अगला में कितना 63, फिर अगले में कितना 66, ऐसे करके 20 टर्म, 20 टर्म है। तो एस आपको पूछा गया 20, 20 by 2, 2 into 60, 20 minus 1 into 3, calculate करोगे तो ये पूरा आ जाएगा कितना 177, तो ये आ जाएगा कितना, इतना आ जाएगा, सॉरी ये वाला 1770। ठीक है, फोन आ रहा है, लगता है जाना पड़ेगा, तो अगला बार में हम अगले क्वेश्चन करवा देंगे। ठीक है, आज इतना ही रहने देते हैं।